शाजापुर 23 जून 2020 शाजापुर जिले में एक साथ अनेक ग्राम पंचायतों के सरपंचों सहित वहां पदस्थ अमले से चर्चा करने का अभिनव प्रयोग शुरू किया गया है। कलेक्टर सहित जवाबदार अधिकारी ग्राम पंचायतों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जुड़कर ग्राम पंचायतों की स्थिति, योजनाओं की प्रगति एवं अन्य गतिविधियों की जानकारी ले सकते हैं। आज कलेक्टर श्री दिनेश जैन ने जिला मुख्यालय से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ग्राम पंचायत रनायल, पनवाड़ी, अभयपुर, मोहम्मदपुर, मचनई, मोल्टा, बच्चाखेड़ा तथा करदौन कला इस प्रकार कुल सात ग्राम पंचायतों से जुड़कर कोरोना वायरस के संक्रमण के फैलाव की रोकथाम के लिए किए जा रहे उपायों की जानकारी ली। कलेक्टर ने बताया कि अब ग्राम पंचायतों से बात करने के लिए जिला मुख्यालय से उनके ग्रामों में आना नहीं पड़ेगा। इससे ग्राम पंचायतों की गतिविधियों की जानकारी तो तत्काल प्राप्त होगी ही, साथ ही समय और धन की बचत भी होगी। उन्होंने कहा कि आज यह पहली शुरुआत है, इसलिए सात ग्राम पंचायतों से जुड़े हैं। इसी तरह टुकड़े टुकड़े में जिले की सभी ग्राम पंचायतों से जुड़कर वहां की गतिविधियों की जानकारी लेंगे। आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जुड़ी सभी ग्राम पंचायतों के सरपंच, सचिव, आशा कार्यकर्ता, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहित अन्य पदस्थ अमले को संबोधित करते हुए कलेक्टर ने कहा कि कोरोना से बचाव का एकमात्र साधन है मास्क लगाकर चलना, बार बार साबुन से हाथ धोना और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना। कलेक्टर ने कहा कि उनके गांव में बाहर से आने वाले व्यक्ति की सबसे पहले स्वास्थ्य जांच कराएं और उन्हें होम क्वारंटाइन करें। ग्राम पंचायतें अपने ग्रामों के वृद्धजनों का विशेष ख्याल रखें, उन्हें अनावश्यक घर से बाहर नहीं निकलने के लिए प्रेरित एवं जागरूक करें। सीएमएचओ डॉक्टर प्रकाश विष्णु फुलंब्रीकर ने कहा कि सर्दी, खांसी, बुखार से पीड़ित मरीजों के घर पर उपचार न करते हुए उनको नजदीक के शासकीय स्वास्थ्य केंद्र या अस्पताल भेजें। उन्होंने कहा कि कोरोना से डरना नहीं बल्कि इससे लड़ना है। कोरोना काल में बचाव के संसाधनों का प्रयोग करते हुए स्वास्थ्य विभाग के राष्ट्रीय कार्यक्रमों का क्रियान्वयन किया जाएगा। इस अवसर पर deputy collector Shrimati Juhi Garg, e governance manager Shri Biram Singh Sondhiya, सहायक मैनेजर सुश्री तंजीला खान भी मौजूद थे।